दोस्तों यह रोलर कोश्टर सबको बहुत पसंद आता है क्योंकि यह सिर्फ हमें राइड का नजारा ही नहीं देता है बलकि खुबसूरत नजारा भी देता है पर यह रोलर कोश्टर स्विजर लाइन का सबसे मज़ेदार होने के साथ खतरनाक राइड भी माना जाता है क्यों जिनका दिल काफी मजबूत हो क्योंकि यह राइड बहुत खतनाक होता है जो कि एक टावर के उपपर पर बनाया गया है और यह राइड की स्वीड पचास किलो मिटर पर आवर स्पीड चलती है जो कि लोगों को 900 फीट की बीडिंग के उपर से लटका दिया जाता है यह राइ को गुफा के अंदर लेके जाया जाता है गुफा के अंदर जाते वक्त रोलर कोश्टर की स्पीड कम हो जाती है और फिर गुफा के अंदर से बाहर निकल पहाड के बीच में आ जाते हैं जो कि लोगों को यहां से काफी जाला खुपसरत नजारा दिखने को मिलता है पहाड का डर खतम नहीं होता कि कोश्टर को वापस फिर से पीछे की तरफ स्पीड में चलाया जाता है और फिर से लोगे गुफा के अंदर चले जाते हैं जहां पर गुफा के अंदर मॉंस्टर के प्रोजेक्टर को दिखाया जाता है जिससे डर और जादा बढ़ जाता है यहां पर पिंग्लान का खास और innovative राइड है, इस राइड में manual monorail होते हैं, जिसे हम लोग को खुद राइड करना पड़ता है, मतलब हम लोग को यही खुद ही control करना पड़ता है, लेकिन यह राइड के लिए muscular strength भी होना काफी जरूरी है, इन capsule की top suit 45 km तक जा सकती है अब इस वीडियो को देखें यहाँ पर cage के अंदर लोग मौजूद है और yellow cage के अंदर इसलिए थे क्योंकि वो पानी के अंदर शार को देखने गए थे लेकिन तभी यह cage के पास शार का कर इसे तोड़ने की कोशिश करने लगता है यह सब सच में काफी जादा खतरना कनुभव था और जो लोग cage के अंदर थे वे सच में काफी जादा डर भी गए थे लेकिन cage काफी जादा मजबूत था इसलिए शार कुछ भी नहीं कर पाया बहुत बार कोशिश करने के बाद भी शार cage को तोड़ने पाया आप वाहां सेवापस चलए जाता है टाप लोग कभी ऐसे रिष्टारेंट में गये है यह समूंधल के लहरं के उपर हो दोस्तों यह रिष्टारेंट दुबवई में मोझरू यहां पे लोग लहरों के उपर बेट कर डिनर कर सकते हैं यह लेहरे असली नहीं बलकि इसे ग्राफिक से बनाया गया है और इसका फील असली आने के लिए टेबल और चेर को भी ट्रैस्परेंट बना दिया गया है तो दोस्तों अभी अनोखे स्लाइड को देखें जो की जिगजग शेप में बनाया गया है और इस slide में पानी का बहाव भी काफी तेज होता है जो कि यह slide में जाने के लिए लोगों को पहले या indoor के step से चड़ने पड़ते हैं और यह सीड़िया चड़ने के बाद लोग अपना slide इस पानी के बहाव के पास से शुरू करते हैं यहाँ पर पानी का बहुत इतना तेज होता है कि इसी के वजह से लोग जिंग-जय्ग स्लाइड 5S स्लाइड कर लेते हैं जो कि यह स्लाइड पुरा पानी के अंदर चले जाते हैं दोस्तो अब यह Zip World है जो कि दुनिया का खतरना क्राइट मानी जाती है सिर्फ उचाही नहीं बल्गि इसकी लंबाई भी काफी जादा है जो कि पूरे 150 किलोमीटर से यह राइड करने के लिए पहले आपको सेफटी बिल्ट पहनाया जाता है उसके बाद आप लोगों कैसा रिलिस कर दिया जाता है जो कि आप लोग सुपर स्पीड के साथे से आगे बढ़ते रहते हैं वो भी पहाडों के उपर से तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर देना